हे गाइस, मेरा नाम है खान और आप देख रहे हैं Logic Trading. इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Order Block को कैसे करके आइडेंटिफाई करें और किन क्राइटेरिया का फॉलो करना चाहिए जहां से हम आइडेंटिफाई कर पाएँ कि हमारा जो Order Block है वो काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी है। स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करने के बाद में जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है Order Block. अगर Order Block हमको अगर पता चल जाए कि कौन सा Order Block actual में काम करने वाला है तो काफ़ी आसान हो जाता है कि हमारा जो ट्रेड का सेटअप है वो काफ़ी हद तक सही जाने की उसकी प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि Order Block सिर्फ एक कैंडल स्टिक होती है, last buying candle before the sell and last selling candle before the buy, इस टाइप से काफ़ी चीज़ें होती हैं जो कि ब्लैक एंड रेड ग्रीन इस टाइप से कैंडल्स का कलर आइडेंटिफाई करती कि Order Block है। बट Order Block का कोई कलर नहीं होता है। Order Block एक एरिया होता है जहां से हम आइडेंटिफाई कर पाएँ कि एक्चुअल में मोमेंटम यहां से आने की प्रोबेबिलिटी है। वहाँ से कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती, लेकिन एक प्रोबेबिलिटी होती है कि यहाँ से मार्केट में मोमेंटम आने की प्रोबेबिलिटी है। मार्केट टैप करे और रिएक्शन दे। अगर रिएक्शन देगा और लोअर टाइम फ्रेम में वहाँ पे जो क्राइटेरिया है वो अगर फिट बैठता है तो हम वहाँ से बाय या सेल कर सकते हैं इजीली। और काफ़ी लोगों को ये भी लगता है कि हम जो Order Block है वो किस टाइम फ्रेम में फॉलो करें, क्योंकि मल्टीपल टाइम फ्रेम फॉलो करते हैं। कोई लोग वन मिनट में, कोई फाइव मिनट में और वन आवर फिफ्टीन मिनट, सबका अलग अलग टाइम फ्रेम होता है। तो जो Order Block होता है जो स्ट्रक्चर के बेसिस पे आइडेंटिफाई किया जाता है वो हायर टाइम फ्रेम में किया जाता है। अगर आप फिफ्टीन मिनट का एक हायर टाइम फ्रेम ले रहे हो तो वन मिनट आपको एंट्री लेना होगा और जो मेन Order Block है वो आपको फिफ्टीन मिनट में ही देखना होगा। वहाँ से ऐसा नहीं कि आप वहाँ से लोअर टाइम फ्रेम देख रहे हो, फाइव मिनट में भी देख रहे हो, टेन मिनट में भी और ट्वेंटी और थर्टी मिनट में भी। आपको सिर्फ एक अपने स्ट्रिक्ट टाइम फ्रेम पे रहना है और उसमें ही Order Block P O I identify करना है। P O I Order Block similar चीज़ होती है। पी ओ आई का मतलब होता है कि जहां से हम बाय या सेल कर सकें, और ज़्यादातर हम बाय सेल Order Block पे करते हैं या फिर जो अनमिटिगेटेड शेडो होती हैं वहां से हम बाय सेल करते हैं। तो चलिए मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूं, फिर आपको काफ़ी क्लियर समझ में आ जाएगा। ये जी पी यू का, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये जी पी एस टी का चार्ट है, एक मिनट का टाइम फ्रेम है। मैं इसमें फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम ऐसा हायर टाइम फ्रेम पे दिखाऊंगा तो आपको काफ़ी आसानी हो जाएगी और उसी से हम अपना स्ट्रक्चर पी ओ आई सब आइडेंटिफाई कर पाएंगे और लोअर टाइम फ्रेम में कैसे एंट्री लेना है वो भी थोड़ा समझ लेंगे। तो मेन चीज़ है आपको स्ट्रक्चर आइडेंटिफाई करना। स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करने के लिए आपको मालूम होना चाहिए कि जो हमारे हायर हाई है या फिर हायर लो है वो इंड्यूसमेंट लेने के बाद कंफर्म होते हैं, और या फिर प्रीवियस हाई या लो ब्रेक होगा, कैंडल क्लोजिंग होगी, तभी हमारा ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म होता है, जो कि मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियो बना दिया है, आप जा करके उसको देख सकते हो। तो ये जी पी एस टी का चार्ट है, फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम है। आप देख सकते हो मार्केट का जो मोमेंटम है वो कम्प्लीटली बुलिश है और मार्केट अपना हायर हाई बनाते हुए ऊपर की तरफ जा रहे हैं। अगर हम स्टार्टिंग से यहाँ से स्टार्टिंग भी करें, बॉटम से स्ट्रक्चर टॉप तक गया है, राइट, तो इसमें किस तरीके से हमें मार्किंग करनी है और कैसे करके अपनी इंड्यूसमेंट और P O I Order Block को मार्किंग करनी है। देखो कोई भी हायर हाई कंफर्म जब होता है जब उसका इंड्यूसमेंट ले मार्केट, और लोअर लो भी जब ही कंफर्म होता है जब मार्केट इंड्यूसमेंट ले। इंड्यूसमेंट का मतलब होता है जो पहला पुल बैक होता है उसको ब्रेक करना ज़रूरी होता है, वो चाहे क्लोजिंग हो या फिर स्वीप कर दे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, वो ब्रेक हो जाएगा, हमारा हायर हाई कंफर्म हो जाता है। या फिर नीचे की तरफ मार्केट है लोअर लो, तो फिर आपका जो पहला पुल बैक है इंड्यूसमेंट वो स्वीप हो जाए, ब्रेक हो जाए, तो आपका लोअर लो कंफर्म हो जाता है। जैसा कि यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे, ये वाला जो मोमेंटम आपका पूरा एक ऊपर की तरफ रन कर रहा है इस तरीके से, राइट, क्योंकि यहाँ से मार्केट में मोमेंटम मिला है, करेक्ट। फाइनली यहाँ पे गया, इस हाई को यहाँ से ब्रेक किया है, यानी कि ये जो मूव है आपका ये पूरी एक सिंगल लेग है जो कि टू पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड है इस टाइप से, राइट। तो यहाँ पे जो आपका हायर हाई है वो किधर बनेगा और आप इसमें कैसे करके एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका जो स्ट्रक्चर है वो किधर जाएगा और कहाँ पे इसका पीओआई बनेगा, करेक्ट। इस वाले प्राइस पॉइंट पे अगर आप नोटिस करोगे यहाँ से ये वाला, ये आपका क्या है, ये इंड्यूसमेंट है। क्यों? क्योंकि ये पहला पुल बैक है एक हाई क्रिएट होने के बाद में, और मार्केट में इसको लेना जरूरी है। जब मार्केट इसको ले लेगी तभी जाकर के आपका जो हायर हाई है वो कंफर्म होता है इस वाले प्राइस पॉइंट पे। हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि स्ट्रक्चर में यहाँ से रिवर्सल आया है और उसके बाद में अगेन जब मार्केट इसी हाई को ब्रेक कर देगी और इसके अबव क्लोजिंग देगा, प्राइस ने पहले अटेम्प्ट में देखोगे जस्ट स्वीप किया है, नेक्स्ट अटेम्प्ट में स्वीप किया है, थर्ड अटेम्प्ट में यहाँ पर जाकर के मार्केट ने क्लोजिंग दी है इस वाले प्राइस पॉइंट पे। जब क्लोजिंग दी है तब जाकर के आपका ये जो है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर यहाँ पे कंफर्म हुआ है। अभी आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म हो गया। अब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म हो गया, करेक्ट, बट आपका अब हायर हाई कैसे कंफर्म होगा? क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे मल्टीपल हायर हाई है, एक ये है, एक ये है और एक ये है। अब तीन हायर हाई हैं, अब इनमें कौन सा वाला हायर हाई हमारे लिए वैलिड होगा, इसको थोड़ा सा जूम करके देखते हैं तो काफ़ी इजी रहेगा आपके लिए। अब इसमें जो आपका हायर हाई है, अगर हम पहले वाले की बात करें, ये वाला जो हायर हाई था, जब भी आपका हायर हाई क्रिएट होगा, जब भी आपका हायर हाई क्रिएट होगा उसमें चाहिए आपको इंड्यूसमेंट। तो इसमें आपका पुल बैक कहाँ पे था, यहाँ पे, करेक्ट। बट क्या हुआ, मार्केट ने इसको नहीं लिया, अगेन क्या किया, अगेन एक नया हाई क्रिएट कर दिया, फिर आपका पुल बैक कहाँ पे आ गया, ये वाला, करेक्ट। अगेन फिर क्या हुआ, यहाँ से पुल बैक लेकर के ऊपर गया मार्केट, उस लो को नहीं ब्रेक किया, फिर क्या हुआ, फाइनली ये वाला लो यहाँ पे क्रिएट कर दिया। अब ये क्या हो गया आपका, ये आपका हो गया इंड्यूसमेंट, राइट। अब मार्केट इसको ब्रेक करे या फिर स्वीप करे, इसको क्लोजिंग दे, उससे फर्क नहीं पड़ता है, राइट। उसके बाद में क्या होता है, आपका जो हायर हाई है वो कंफर्म हो जाता है, जो कि इस प्राइस पॉइंट पे हुआ, राइट। अगर ये इंड्यूसमेंट नहीं लेता, मार्केट ऊपर जाता तो आपका इंड्यूसमेंट भी ऊपर की तरफ शिफ्ट होते जाता, और जब तक ये इंड्यूसमेंट नहीं लेता आपका हायर हाई कंफर्म नहीं होता। अब आपका हायर लो कहाँ पे है, हायर लो आपका ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद जो प्रीवियस स्ट्रक्चर होता है उसमें आपका जो लोएस्ट पॉइंट होता है वो आपका हायर लो हो जाता है। ये आपका बन गया हायर लो, करेक्ट। क्यों?
क्योंकि मार्केट का स्ट्रक्चर बुलिश है, कैंडल क्लोजिंग दे दी, ये आपका हायर लो बन गया। अब ये इंड्यूसमेंट लेने के बाद में आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि आपका Order Block कहाँ पे है, क्योंकि अब प्रॉब्लम यहाँ से स्टार्ट होती है कि आपको पीओआई कैसे मार्किंग करनी है, Order Block कैसे मार्किंग करनी है जहाँ से आप बाय या सेल कर सके। अब सिंपली यहाँ से नोटिस करोगे इस वाली लेग में आपका अनमिटिगेटेड Order Block कहाँ पे है। अनमिटिगेटेड का मतलब है जहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस हो, क्लियर हो। अगर आप नोटिस करोगे बॉटम से, और आपको ऑलवेज हमेशा बॉटम से टॉप की तरफ मूव करना है, यहाँ से अगर नोटिस करोगे तो जो लास्ट Order Block था आपका ये वाला था, प्रीवियस कैंडल का हाई एंड लो, यानी कि ये लास्ट सेलिंग कैंडल थी बिफोर this by move. तो ये आपका क्या हो गया, एक्चुअल में Order Block हो गया, जो कि ऑलरेडी यहाँ से मिटिगेट हो गया है। मिटिगेट का मतलब नेक्स्ट मूवमेंट आया इसमें और इसको मिटिगेट कर दिया पुल बैक ने, राइट। तो ये Order Block आपके काम का नहीं है, यहाँ पे इम्बैलेंस नहीं है, करेक्ट। अगेन क्या हुआ, मार्केट अगेन पुश किया नीचे की तरफ और इस तरीके से नेक्स्ट Order Block क्रिएट किया, last selling candle before this buy. ये भी क्या हुआ, मार्केट ऊपर गई और इसको मिटिगेट कर दिया, जो कि पहले ही मिटिगेट हो चुका है। नेक्स्ट अटेम्प्ट में क्या हुआ, मार्केट ने अगेन एक पुल बैक दिया, ये वाला, करेक्ट। और यहाँ से क्या हुआ, मार्केट ऊपर आई बट इसको मिटिगेट नहीं किया। इसका मतलब ये हमारे लिए काम का है और मार्केट इधर आएगी तो हम इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से हमें ऊपर की तरफ मोमेंटम देखने को मिल सकता है, करेक्ट। मार्केट ने वही किया, ब्रेक होने के बाद में इस पर टैप किया और फिर मार्केट ऊपर गई। जब भी मार्केट अनमिटिगेटेड Order Block पे टैप करती है तो मार्केट वहां से मोमेंटम देती है ऊपर की साइड में, अगर बुलिश है, अगर बेयरिश है तो नीचे की साइड में। यहाँ पे मार्केट ने Order Block टैप किया और मार्केट ने यहाँ से रिएक्शन दिया। अब क्या करना है आपको, आपको करना है कि यहीं पे सेम प्राइस एक्शन पे लोअर टाइम फ्रेम में जाना है, वन मिनट में जाना है। वहाँ पे आप CHoCH, BOS, flip, entry module पे बाय कर सकते हो। यहाँ पे एंट्री कैसे बनाना है वो हम अभी बाद में सीखेंगे। पहले हम पीओआई को मार्किंग करना स्टार्ट कर दें, Order Block को मार्किंग करना स्टार्ट कर दें, कैसे करके उसको मार्कअप करना है। बाद में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आप लोअर टाइम फ्रेम में कैसे एंट्री बना सकते हो, राइट। अब क्या हुआ, ये आपका जो अनमिटिगेटेड Order Block था ये आपका पूरा यहाँ पे काम किया। क्यों काम किया? क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस था, सब कुछ यहाँ पे वैलिड था और यहाँ पे मार्केट ने रिएक्शन भी दिया। रिएक्शन देना ज़रूरी होता है, कोई भी अनमिटिगेटेड Order Block है वहाँ पे रिएक्शन मिलना ज़रूरी है। अगर रिएक्शन नहीं मिला तो वो किसी काम का नहीं है, करेक्ट। अब उसके बाद में क्या हुआ, अगेन मार्केट ने प्रीवियस हाई ब्रेक किया और प्रीवियस हाई ब्रेक करने के बाद में उसके अबव क्लोजिंग देना ज़रूरी है। जब इसके अबव क्लोजिंग देगा तभी हमारा ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म होगा। पहले अटेम्प्ट में अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे जस्ट लिक्विडिटी स्वीप किया है तो यहाँ पे ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं है जब तक इसके अबव कैंडल्स क्लोज ना हो जाएं। उसके बाद में यहाँ से कैंडल्स इसके अबव क्लोज होना स्टार्ट हुए। इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये वाला जो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है वो कंफर्म हो गया है और मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। अब आपको क्या चाहिए, जब ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर आपका कंफर्म हो गया, अब आपको चाहिए इंड्यूसमेंट। और इंड्यूसमेंट का मतलब मार्केट अपना पुल बैक ले। ये क्या है, ये सारे इंड्यूसमेंट हैं। मार्केट को एटलीस्ट पहला पुल बैक लेना ज़रूरी है और इंड्यूसमेंट आपका हमेशा ध्यान रखो, जिस साइड में स्ट्रक्चर ब्रेक होता है उसी साइड में क्रिएट होता है। ऐसा नहीं होता कि स्ट्रक्चर आपका इस साइड में ब्रेक हुआ है और आप इंड्यूसमेंट यहाँ से देख रहे हो ये वाला, ये नहीं होता है। आपका इंड्यूसमेंट इस साइड में होगा, ये वाले मूव में, राइट, इधर नहीं होगा आपका इंड्यूसमेंट, करेक्ट। तो ये चीज़ आपको नोटिस रखनी है। अब क्या हुआ, मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, कंटिन्यू जा रहा है और उसके बाद में फाइनली इस वाले प्राइस पॉइंट से अगर आप देखोगे मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक किया है, मतलब यहाँ से ये ब्रेक हो गया। इसका मतलब ये आपका इंड्यूसमेंट मार्केट ने ले लिया और जब मार्केट इंड्यूसमेंट ले लेता है तभी जाकर के आपका जो हायर हाई है, नया हायर हाई, वो कंफर्म हो जाता है, जो कि इस वाले प्राइस पॉइंट पे यहाँ पे कंफर्म। अब आपका इंड्यूसमेंट कंफर्म हो गया ये वाला, और उसके बाद में आपका हायर हाई कंफर्म हो गया। इसके बाद में आपको क्या चीज़ देखना है, आपको आइडेंटिफाई करना है Order Block, करेक्ट। और उसके बाद में अगर आप नोटिस करोगे आपका हायर लो कहाँ पे कंफर्म हुआ है, इस वाले प्राइस पॉइंट पे, क्योंकि यही लोवेस्ट पॉइंट है। ये चीज़ ध्यान रखो, ये वाला जो मूव है आपका पूरा स्ट्रक्चर वो कुछ इस टाइप से क्रिएट हुआ है। तो आपका जो इंड्यूसमेंट है वो ये है, क्योंकि इंड्यूसमेंट लेने के बाद में सबसे लोवेस्ट पॉइंट यहाँ पे है, राइट। ये नहीं है, काफी लोग ये वाला मार्क कर लेंगे, ऐसा नहीं करना, आपको ये वाला मार्क करना है क्योंकि इंड्यूसमेंट लेने के बाद में यही आपका सबसे लोवेस्ट पॉइंट है, राइट। आपको क्या करना है, आपको इंड्यूसमेंट लेने के बाद में यहाँ से मार्किंग करना है कि आपका अनमिटिगेटेड Order Block कहाँ पे है, राइट। आपको कहाँ से स्टार्ट करना है, बॉटम से, क्योंकि मार्केट बुलिश है। अब इसमें सबसे जो लोएस्ट कैंडल है आपका last selling candle before the buy, वो कौन सा है? आप नोटिस करोगे जो आपका last selling candle before the buy वो यहाँ पे है। इसका मतलब ये है कि ये जो कैंडल है आपका ऐसा Order Block का काम करेगी, बट प्रॉब्लम ये है कि ब्रेक की इसके बाद में मिटिगेट हो गई, यहाँ पे कोई भी इम्बैलेंस नहीं है, तो हम इसको नहीं लेंगे, राइट। उसके बाद में नेक्स्ट जो आपको आइडेंटिफाई करना है वो कौन सा है जहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस हो और उस Order Block में इम्बैलेंस होना चाहिए, दूसरा वो वैलिड पुल बैक होना चाहिए या फिर लिक्विडिटी स्वीप करना चाहिए, यानी कि प्रीवियस कैंडल का हाई लो स्वीप करे या फिर वो प्रॉपर Order Block मतलब जो है एक वैलिड पुल बैक हो। अगर ये चीज़ नहीं है तो आपके लिए वो तो आपके लिए वो Order Block वैलिड नहीं है। सिर्फ कैंडल स्टिक का कलर जो है वो Order Block नहीं होता है। Order Block का मतलब होता है कि जिसने लिक्विडिटी ग्रैब की है, चाहे वो कैंडल स्टिक की की हो या फिर स्ट्रक्चर की की हो, करेक्ट, वो आपके लिए वैलिड Order Block होता है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या हुआ, आपको नेक्स्ट आइडेंटिफाई करना है, तो जो नेक्स्ट आपका Order Block है वो कहाँ पे, करेक्ट, ये वाला। अब ये Order Block क्यों है यहाँ पे, राइट, जबकि इसका कैंडल का कलर आपका बुलिश है, जबकि बेरिश नहीं है, क्योंकि बुलिश मार्केट है, आपको चाहिए बेरिश कैंडल, बट ये नहीं है। क्यों? लुक एट this candle, यहाँ पे आप देखोगे जो प्रीवियस कैंडल थी आपकी ये वाली, राइट, बट इस कैंडल को इसने ब्रेक कर दिया, इस बुलिश कैंडल ने। तो जो एक्चुअल में जो बेरिश कैंडल थी, मतलब यहाँ से नीचे तक गई, वो ये वाली कैंडल गई थी। इसका मतलब इस कैंडल ने इसका लिक्विडिटी ग्रैब किया है और यही आपके लिए वैलिड है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर इसने इम्बैलेंस क्रिएट किया है। अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस है, इस कैंडल ने लिक्विडिटी भी ग्रैब किया है और जो कैंडल लिक्विडिटी ग्रैब करती है वो ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी होती है ऐसा Order Block. अब ऊपर की तरफ थोड़ा सा मूव ऑन करते हैं, ये पहला Order Block हो गया जहां से आप इसमें बाय कर सकते हो। दूसरा आपके लिए कहाँ पे है, नेक्स्ट आप जाओगे ऊपर की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे, नेक्स्ट Order Block आपका यहाँ पे है जो कि last selling candle before the buy है यहाँ से।
बट प्रॉब्लम ये है यहाँ पे, ये Order Block जो आपका मिटिगेट हो गया है, राइट, तो हम इसको यूज़ नहीं कर सकते और वहाँ पे इम्बैलेंस होना ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस दिख रहा है, यहाँ पे प्रॉपर इम्बैलेंस दिख रहा है, राइट, यहाँ पे माइनर सा इम्बैलेंस है बट इम्बैलेंस है और होना चाहिए, चाहे कम हो या ज़्यादा हो, राइट। यहाँ पे मिटिगेट हो गया है, ये आप यूज़ नहीं कर सकते। दूसरा ये है कि नेक्स्ट जो Order Block है आपका ये वाले प्राइस पॉइंट पे आप देख रहे हो last selling candle before this buy, इसको Order Block marking कर लेते हैं कि ये आपके लिए Order Block है, बट रियलिटी में ये Order Block नहीं है। क्यों नहीं है? पहली बात ये कि ये किसी भी टाइप का कोई वैलिड पुल बैक नहीं है, क्योंकि इस कैंडल ने प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक नहीं किया है, ना ही उसको क्लोजिंग दिया, ना ही स्वीप किया है, तो ये आपके लिए वैलिड नहीं है। दूसरी बात ये कि यहाँ पे ये मिटिगेशन हो चुका है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि ये कोई वैलिड पुल बैक नहीं है और जो वैलिड पुल बैक नहीं होता उसका कोई यूज़ नहीं होता है। तो ये आपके लिए Order Block बिल्कुल भी नहीं है, आप इसको नहीं यूज़ कर सकते। अगेन नेक्स्ट मूव करते हैं, जो आपका लास्ट सेलिंग कैंडल है बिफोर this bye, ये वाला, राइट, इसको भी इसने मिटिगेट कर दिया, मतलब यहाँ पे क्लोजिंग दी, उसके बाद में ये अब दिमाग में ये सवाल आता होगा कि इस कैंडल को क्यों नहीं लिया, यहाँ पे क्यों लिया, क्योंकि एक्चुअल में जो कैंडल स्टिक आपकी, इसका लो ये है और हाई ये है, इसके बीच में कुछ भी हो रहा है, ये इंटरनल कैंडल होती हैं, राइट। आपको मेन कैंडल पे फोकस करना है, मेन कैंडल आपका ये वाला है, ये पुल बैक कुछ इस टाइप से क्रिएट हुआ है इस तरीके से। तो जो आपका last selling candle before the buy है वो यही कैंडल है और इसको हम एज अ Order Block काम करेंगे। ब्रेक किया, मिटिगेट कर दिया, तो ये आपके किसी काम का नहीं है। अब आपको नेक्स्ट कैंडल पे जाओगे, यहाँ पे ये कोई भी किसी भी टाइप का Order Block नहीं है, करेक्ट, तो आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। नेक्स्ट Order Block कहाँ पे, ये वाला, राइट। और ये क्या होता है, ये होता है S M T, smart money trap. बिना इंड्यूसमेंट, बिना लिक्विडिटी स्वीप के अगर आप बाय या सेल कर रहे हो वो होता है स्मार्ट मनी ट्रैप। ये वाला Order Block आपका मिटिगेट ऑलरेडी हो चुका है और यहाँ पे नहीं भी होता, ये आपके किसी काम का नहीं था। क्यों? पहला Order Block आपका एस एम टी होता है। आपको हमेशा जो बाय या सेल करनी है वो आपको इंड्यूसमेंट के नीचे या अबव ही करनी है, राइट। बुलिश मार्केट है तो इंड्यूसमेंट के नीचे ही करनी है। तो पहला पुल बैक होता है वो इंड्यूसमेंट होता है और जो पहला Order Block होता है वो एस एम टी होता है। तो आपको कब बाय करनी है? हमेशा इंड्यूसमेंट के बाद ही। तो इंड्यूसमेंट ये हो गया। अब इंड्यूसमेंट के बाद में कौन सा अनमिटिगेटेड Order Block है इस पूरी लेग में, आप देखोगे सिर्फ ये वाला। मार्केट ने टैप किया, आपको रिएक्शन दिया, आप यहाँ से बाय करोगे, सिंपल। अब क्या करना है, अब काफी लोगों को एक प्रॉब्लम और यहाँ पे क्रिएट होती है, वो अगेंस्ट में यहाँ पे क्या मार्किंग करना स्टार्ट कर देते हैं कि इस साइड में अपना बेरिश Order Block मार्किंग करना स्टार्ट कर देंगे यहाँ से, राइट, कि ये आपका बेरिश Order Block है, मार्केट इधर जाएगी, हम सेल करेंगे, करेक्ट। अब यहाँ पे एक चीज समझो आप, मार्केट बुलिश है, आप यहाँ पे क्यों सेल कर रहे हो? Order Block ये किसी काम का नहीं होता, ये एसएमटी होता है, स्मार्ट मनी ट्रैप। यहाँ पे सेल नहीं करना है आपको, आपको सेल जब करना है जब बेरिश मार्केट हो या फिर आपका लो ब्रेक हो जाए, स्वीप हो जाए, कुछ भी ऐसा हो, फेल्ड हो जाए कंडीशन, उस कंडीशन में सेल करना है, या फिर बेरिश मार्केट हो तब सेल करना है। मार्केट आपका बुलिश है, आपको बाय की प्रोबेबिलिटी देखनी है, सेल की नहीं, राइट। और सेल की जब भी देखनी है तो जब आपका कोई पीओआई है वो फेल्ड हो जाए तब देखनी है। जैसे फर्ज करो ये आपका Order Block है, राइट। अगर ये Order Block यहाँ पे टैप होता इस तरीके से और ये फेल्ड हो जाता, आपके पास सिर्फ एक ही Order Block था, ये फेल्ड हो जाता, अगेन मार्केट ऊपर जाता, आपके किसी Order Block पे टैप करता, तब आप यहाँ से सेल कर सकते। दूसरा ये है कि अगर आपका नेक्स्ट Order Block यहाँ पे बॉटम पे होता, कोई भी अनमिटिगेटेड Order Block इधर होता, राइट, और यहाँ से ये फेल्ड हो जाता, तब भी आप इसको सेल कर सकते थे यहाँ तक के लिए। बट यहाँ पे कोई भी फेल्ड नहीं हुआ, डायरेक्ट Order Block पे टैप किया है, आप यहाँ पे क्यों सेल कर रहे हो? यहाँ पे सेल नहीं करना है, करेक्ट। तो अब आपको क्या करना है, आपको वेट करना है कि प्रीवियस हाई ब्रेक हो और कैंडल क्लोजिंग दे, आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म हो, फिर आपका हायर हाई कंफर्म हो, फिर आपका इंड्यूसमेंट लेना है, फिर आपको Order Block identify करना है। तो ये चीज़ें सिमिलर रहेंगी। यहाँ पे आपका क्या हुआ, यहाँ पे ब्रेक हुआ स्ट्रक्चर। अब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद में आपको चाहिए कैंडल क्लोजिंग। पहले लिक्विडिटी स्वीप हुई, नेक्स्ट में आपका कैंडल क्लोजिंग हुई, तो ये आपका क्या हो गया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। अब आपको चाहिए पुल बैक, पुल बैक यानी कि इंड्यूसमेंट कंफर्म करने के लिए कि आपका हायर हाई कंफर्म हो गया है, करेक्ट। तो फाइनली मार्केट ने यहाँ पे इसकी क्लोजिंग दे दी। अब क्लोजिंग देने के बाद में आपका ये जो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है वो कंफर्म हो गया, और जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म हो जाता है तो आपका जो हायर लो है वो भी कंफर्म हो जाता है, जो कि इस प्राइस पॉइंट पे है, राइट। ये आपका हायर लो कंफर्म हो गया, ये आपका हायर हाई हो गया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया। आपको, आपको चाहिए इंड्यूसमेंट। अब इंड्यूसमेंट कहाँ पे है इस केसेस में, ये वाला। अब ये इंड्यूसमेंट यहाँ पे क्यों है, क्योंकि ये एक वैलिड पुल बैक है और पुल बैक आपका ही इंड्यूसमेंट होता है। और ये इंड्यूसमेंट जब होगा जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाए प्रॉपर, तब आपको आइडेंटिफाई करना है, पहले नहीं करना है। जब ये ब्रेक हो जाए उसके बाद ही कैंडल क्लोजिंग हुई। अब ये क्या हुआ, इंड्यूसमेंट लिया। अब इंड्यूसमेंट लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको करना है कि आपका जो अनमिटिगेटेड Order Block है वो कहाँ पे है, करेक्ट। इस लैग में अगर आप नोटिस करोगे तो आपका अनमिटिगेटेड Order Block कहाँ पे है, लुक एट this picture. यहाँ से यहाँ तक देखोगे तो सिर्फ एक ही आपका अनमिटिगेटेड Order Block है जो कि इस वाले प्राइस पॉइंट पे है, यानी कि इसने प्रॉपर इम्बैलेंस क्रिएट किया है, लिक्विडिटी रिसीव किया है, सब कुछ किया है। इसके बिलो अगर आप देखोगे कोई भी Order Block ऐसा नहीं है जिसने लिक्विडिटी ग्रैब किया हो और वहाँ पे इम्बैलेंस हो, राइट। सारे के सारे मिटिगेट हो चुके हैं, सिर्फ एक ही Order Block है वो जो कि यहाँ पे है, यानी कि मार्केट इधर टैप करेगा तो हम बाय कर सकते हैं। और दूसरा बाय जो आप करना है वो कैसे करोगे, दूसरा ये होता है कि जो इंड्यूसमेंट होता है अगर वो स्वीप कर जाए, मार्केट स्वीप कर जाए और स्वीप करने के बाद में ऊपर क्लोजिंग हो जाए तो भी हम, तब भी हम वहाँ से हम बाय कर सकते हैं, राइट। बट वो केसेस में भी आपको लोअर टाइम फ्रेम की कंफर्मेशन लेना जरूरी रहेगा। उस केसेस में ये होगा कि आपका Order Block टैप करे या ना करे तब भी आप बाय कर सकते हो, राइट। मेन चीज होता है लिक्विडिटी ग्रैब करना, Order Block कोई नेसेसरी नहीं होता है। मेन चीज आपका लिक्विडिटी और इंड्यूसमेंट है, वो लेना कंपलसरी है। इंड्यूसमेंट के बाद आप बाय कर सकते हो, सेल कर सकते हो, लिक्विडिटी ग्रैब होने के बाद भी बाय सेल कर सकते हो, Order Block टैप करे या नहीं करे। Order Block कोई प्राइमरी चीज़ नहीं है कि आपको वहाँ पे बाय ही करना है, ऐसा नहीं है।
मेन चीज़ जो होता है आपका लिक्विडिटी आइडेंटिफाई करना, तभी फोकस करते हैं कि इंड्यूसमेंट के बाद में ज़्यादातर चांसेस रहते हैं कि मार्केट आपके Order Block पे टैप करता है और फिर रिएक्ट करता है। कभी नहीं भी करेगा तब भी आपको वहाँ पे बाय सेल कर सकते हो बेस्ड ऑन लिक्विडिटी स्वीप। तो यहाँ पे आपका इंड्यूसमेंट लिया और मार्केट ने यहाँ पे Order Block पे टैप नहीं किया, बट मार्केट ने क्या किया, आपका नया जो हाई था वो ब्रेक कर दिया यहाँ पे। अब क्या होगा, ये क्या हुआ आपका, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, ओके, क्योंकि मार्केट ने इंड्यूसमेंट तो ले लिया, बट प्रॉब्लम यहाँ पे क्या हुआ, इस वाली लेग में कोई भी इंड्यूसमेंट नहीं है, एक सिंगल लेग है। तो इस केसेस में क्या होता है कि आपका जो हाई होता है, ये वाला हाई, वो यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हो जाता है। अगर इस केस में कोई भी इंड्यूसमेंट यहाँ पे क्रिएट होता है इस टाइप से, ये इंड्यूसमेंट हो जाता, ये आपका हायर हाई हो जाता और ये आपका हायर लो हो जाता, ये प्रीवियस हायर हाई, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। बट यहाँ पे ये नहीं होगा, यहाँ पे क्या, क्या होगा, ये आपका ट्रांसफर हो जाएगा, ये वाला हाई यहाँ से यहाँ तक, राइट। अब क्या होगा, ये ट्रांसफर होने के बाद में आपका जो हायर हाई है वो कंफर्म हो जाएगा इस वाले प्राइस पॉइंट पे, राइट। अब ये कब होगा, जब आपका लो लेगा, ये वाला इंड्यूसमेंट यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हो जाएगा इस टाइप से। ये जब ट्रांसफर हो रहा है जब इस लेग में कोई भी इंड्यूसमेंट, कोई भी पुल बैक नहीं है तब, सिंगल लेग है तब। अगर यहाँ पे कोई भी पुल बैक होता तब ये ट्रांसफर नहीं होता, राइट। तो अब ये जो इंड्यूसमेंट है आपका वो भी ट्रांसफर हो गया और आपका हाई है वो भी ट्रांसफर हो गया, क्योंकि ये एक नॉर्मल लेग थी इस टाइप से, ठीक है। तो अब आपका जो एक्चुअल इंड्यूसमेंट है वो यहाँ पे है। अब इंड्यूसमेंट लेने के बाद में आप यहाँ से बाय कर सकते हो और पी वाई आपका सिमिलर रहेगा जो कि यहाँ पे है। बाकी इसके अब सारा कुछ मिटिगेट हो चुका है। और ये क्या चीज़ है आपका, ये एस एम टी है, राइट। अब ये एस एम टी क्यों है, क्योंकि ब्रेक होने के बाद में पहला ही पुल बैक है और बिना इंड्यूसमेंट यहाँ कोई इंड्यूसमेंट नहीं है, तो ये क्या होगा आपका एस एम टी, जैसा कि यहाँ पे हुआ था, राइट। ये एस एम टी हो गया स्मार्ट मनी ट्रैप। अगेन नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे, इंड्यूसमेंट स्वीप किया और इंड्यूसमेंट स्वीप करने के बाद में आप नोटिस करोगे ये जो था आपका अनमिटिगेटेड Order Block, उसको मार्केट ने टैप किया और रिएक्ट दिया और मार्केट ऊपर गई। अब ये क्यों गई, क्योंकि ये आपका इंड्यूसमेंट लिया मार्केट ने, क्लोजिंग दी, अब अब नेक्स्ट पुल बैक आया, मिटिगेट किया और बाय आप यहाँ पे कर सकते हो। ये वैलिड है, ये आपका पी वाई है, ये आपका Order Block है, ये वाली जो कैंडल है जिसने लिक्विडिटी ग्रैब की है, राइट। और जो भी कैंडल स्ट्रक्चर या लिक्विडिटी ग्रैब करती है वो स्ट्रॉन्ग जोन होता है for buy and sell, okay. तो अब क्या होगा, आपका जो अगेन स्ट्रक्चर ऊपर जाता है, राइट, ये जो आपकी कैंडल स्टिक थी ये वाली यहाँ से यहाँ तक, इस कैंडल को हम Order Block कंसीडर कर रहे हैं क्योंकि नेक्स्ट बुलिश कैंडल इसके अबव क्लोजिंग हुई, थर्ड कैंडल फोर्थ कैंडल ने इसको मिटिगेट किया और आप यहाँ से बाय कर सकते हो। ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इस कैंडल ने इंड्यूसमेंट लिया, लिक्विडिटी ग्रैब की है, इसलिए कर रहे हैं, यहाँ से रैंडमली नहीं कर रहे हैं, यहाँ से इसका प्रॉपर रीजन है इसलिए कर रहे हैं। अगर इसके नीचे क्लोजिंग दे देती, अगर हो भी सकता है कि मार्केट इसको फेल्ड कर दे, फेल्ड करके आपके Order Block पर आए तब भी आप बाय कर सकते हो। यहाँ पे ये एक प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से मार्केट आपके डायरेक्शन में जा भी सकती है, नहीं भी जा सकती है, करेक्ट। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको सारा कुछ है प्रोबेबिलिटी में ही प्ले करना है। यहाँ पे कुछ भी 100% नहीं होता किसी भी स्ट्रेटेजी में, राइट। ये भी एक प्रोबेबिलिटी है और ये भी एक प्रोबेबिलिटी है, बट आपको ये देखना होता है कि हाई प्रोबेबिलिटी कहाँ पे है जहाँ पे हम रिस्क ले सकते हैं। तो लिक्विडिटी ग्रैब किए इस कैंडल ने, तो यहाँ पे हम रिस्क ले सकते हैं, राइट। अगेन क्या हुआ, मार्केट ने इस स्ट्रक्चर को ब्रेक किया और कैंडल इसके अब क्लोजिंग दे दी। अब जब क्लोजिंग इसके बाद दे दी, आपका जो हायर लो है वो कंफर्म हो जाता है, जो कि इस वाले प्राइस पॉइंट पे यहाँ पे कंफर्म हुआ, क्योंकि यही आपका लोएस्ट पॉइंट है, ना कि ये वाला, राइट। अगेन ऊपर गया, आपको चाहिए इंड्यूसमेंट। इंड्यूसमेंट कहाँ पे, इस ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर के बाद में ये वाला, बट इसको नहीं लिया मार्केट, अगेन ऊपर जा रहा है और ऊपर की तरफ क्रिएट कर रहा है। फाइनली मार्केट ने किस प्राइस पॉइंट पे जाकर के यहाँ से इंड्यूसमेंट लिया है, आपको देखना होगा कि आपका जो इंड्यूसमेंट है वो कहाँ पे लिया है। यहाँ पे, यहाँ से ब्रेक हुआ है, क्योंकि इससे पहले अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पे हर एक टाइप का पुल बैक है, कुछ इस टाइप से क्रिएट हो रहा है, राइट, बट किसी ने भी इंड्यूसमेंट नहीं लिया है। इस वाले प्राइस पॉइंट पे जाकर के मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया है और जब मार्केट इंड्यूसमेंट लेता है तब जाकर के आपका जो हायर हाई है वो कंफर्म होता है इस यहाँ पे, राइट। ये कंफर्म हो गया। अब आपको आइडेंटिफाई करना होगा इस वाली लेग में कि आपकी अनमिटिगेटेड Order Block कहाँ पे है। सिंपल प्रोसेस है, बुलिश मार्केट है, आपको बॉटम से देखना है कि आपके अनमिटिगेटेड Order Block कहाँ पे है। आपको बॉटम से स्टार्ट करोगे, ये वाला आपका हायर लो है, यहीं से स्टार्ट करना होगा। तो ये आपका पहला Order Block है, राइट, जहाँ पे प्रॉपर इंबैलेंस है, सब कुछ है। और यहाँ पे अगर मार्केट टैप करते हैं तो हम यहाँ से रिएक्ट कर सकते हैं। और ये लास्ट है, एक्सट्रीम है, तो ये हाई प्रोबेबिलिटी है फॉर बाय। और नेक्स्ट आपका Order Block कौन सा है, यहाँ से अगर आप नोटिस करोगे last selling candle before the buy कौन सी है, ये वाली, जो कि ऑलरेडी मिटिगेट हो चुका है, राइट। इसका मतलब यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं है जहाँ से हम बाय की एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये आपका पहला पुल बैक है जहाँ से आप बाय कर सकते हो। नेक्स्ट आपको आइडेंटिफाई करना होगा last selling candle before the buy, यहाँ पे जो कि ऑलरेडी मिटिगेट हो चुकी है। इसका मतलब आप यहाँ से बाय नहीं कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे कोई भी किसी भी टाइप का इम्बैलेंस नहीं है, राइट। इसके अलावा अगर आप जाओगे नेक्स्ट जो कैंडल है वो यहाँ पे है, ये कैंडल भी आपकी मिटिगेट हो चुकी है। Last selling candle before this buy mitigation. Again ऊपर अगर आप नोटिस करोगे कि आपकी लास्ट नेक्स्ट कैंडल कौन सी है, यहाँ से देखोगे सारी की सारी कैंडल्स आपकी मिटिगेट हो चुकी हैं, यानी कि कोई भी किसी भी टाइप का पुल बैक नहीं है। और ये क्या है, ये एस एम टी है, क्योंकि इंड्यूसमेंट से अबव है, पहला पुल बैक है, पहला Order Block है, ये आपका एस एम टी है, करेक्ट। अब आपके पास में एक चांस है कि आप यहाँ पे बाय करोगे, दूसरा आप यहाँ पे चांस एक ले सकते हो, जैसे कि ये आपका लास्ट सेलिंग कैंडल ये वाली है, सॉरी ये वाली, इसको इसने ब्रेक किया तो लोएस्ट कैंडल आपकी ये हो गई, जो कि यहाँ पे कोई इंबैलेंस नहीं। आप नेक्स्ट कैंडल पे यहाँ पे एक्सटेंड कर सकते हो जब तक कि आपको इंबैलेंस ना मिल जाए, राइट। तो ये वाली एक कंडीशन आप ले सकते हो ऑल्सो, यहाँ पे आकर के ये फाइनली मिलेगी क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर इंबैलेंस हुआ है क्रिएट। ये आपका नेक्स्ट पीवाई हो गया। तो फाइनली आपके पास में कितने पीवाई हैं, अभी आपके पास में दो पीवाई हैं, पहला ये और दूसरा ये है।
जो नेक्स्ट होता है एक्सट्रीम होता है तो वो हाई प्रोबेबिलिटी होता है। और जब आपके पास में मल्टीपल पीओआई होते हैं, पहला होता है वो डिसीजनल होता है और इंड्यूसमेंट के बाद में अगर प्राइस वहाँ पे टैप करता है, रिएक्ट करता है, तो आप वहाँ पे बाय कर सकते हो, लोअर टाइम फ्रेम में कंफर्मेशन मिले। और जो एक्सट्रीम होता है वो हाई प्रोबेबिलिटी होता है, मतलब लोएस्ट पॉइंट पे है, क्योंकि ये फेल्ड होने के बाद तो मार्केट का स्ट्रक्चर ही चेंज हो जाएगा, करेक्ट। बट आपको लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन दोनों जगह चाहिए होती है, चाहे आपका इंड्यूसमेंट स्वीप हो या डिसीजनल स्वीप हो या फिर आपका एक्सट्रीम टाइप हो, करेक्ट। अभी देखते हैं कि मार्केट ने क्या किया यहाँ पे। मार्केट ने यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई रिएक्शन नहीं दिया, राइट। बट जो एक्सट्रीम है उस पर मार्केट ने टैप किया और वहाँ से आपको रिएक्शन मिल रहा है और ये अभी मार्केट जो है आपका लाइव है और मार्केट ऊपर की तरफ रन कर रहा है, राइट। और अगर मार्केट कंटिन्यू ऊपर जाता है, इस प्रीवियस हाई को ब्रेक कर देता है, ये आपका हो जाएगा ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर और सेम प्रोसेस ऐसे ही अप्लाई होगा, ऐसे ही आपके पीवाई आइडेंटिफाई होगा। अगर मार्केट इसको ऊपर नहीं ले जा करके यहाँ से ब्रेक कर देता है इस लो को इस टाइप से, करेक्ट, इसके नीचे क्लोजिंग दे देता है, तो क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा चेंज ऑफ कैरेक्टर, राइट। और मार्केट का जो मोमेंटम है वो अब चेंज हो जाएगा बुलिश से बेरिश। तो इस तरीके से आप इसमें स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई कर पाओगे कि किस तरीके से आपको अपने higher high inducement order block को आइडेंटिफाई करना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर आप देख सकते हो कितना ज़्यादा स्मूथली इसमें आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो कि Order Block कैसे करके काम करता है। अब ये तो हो गया आपका प्रोसेस कि आपको Order Block कैसे आइडेंटिफाई करना है, पीओआई कैसे आइडेंटिफाई करना है, सब कुछ क्लियर होने के बाद में अब, अब जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो आपका है एंट्री का। एंट्री कैसे लेनी है, एंट्री आपको दो टाइप से ले सकते हो। पहला ये होता है कि आपके पास में अगर एक पीओआई है, जैसे कि ये वाला पीओआई है या फिर ये या ये, कोई भी पीओआई है, राइट। और उस केसेस में क्या होता है कि आपको लोअर टाइम फ्रेम में वहाँ पे रिफाइन करना होता है। जैसे कि अगर आप 15 मिनट ऐसा हायर टाइम फ्रेम लेते हो जो हमने लिया है, उसके बाद में आपको क्या है 1 मिनट लेना है एंट्री के लिए। तो ये जो आपका Order Block है इसमें आपको 1 मिनट में Order Block आइडेंटिफाई करना है, राइट। आप देखोगे कि इस वाले केसेस में यहाँ पे मल्टीपल Order Block मिलेंगे 1 मिनट में, कभी आपको 1 Order Block मिलेगा, कभी आपको मल्टीपल मिलेंगे। तो जो अगर सिंगल Order Block यहाँ पे मिल रहा है तो आप डायरेक्टली उस Order Block पे बाय कर सकते हो, वहाँ पे आपको कोई भी चौक या बॉस की कंफर्मेशन नहीं चाहिए होगी। लेकिन जहाँ पे आपको मल्टीपल Order Block मिले इन 1 मिनट, तो आपको क्या है वो Order Block मिटिगेट होने का वेट करो और वहाँ पे चौक बॉस या फ्लिप होने के बाद आप वहाँ से बाय कर सकते हो, राइट। तो मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ तो आपको काफ़ी इजी हो जाएगा। मैं इसको बार प्ले से लोअर टाइम फ्रेम में दिखा देता हूँ, आप वहाँ से आइडेंटिफाई कर पाओगे कैसे करके आपको लोअर टाइम फ्रेम में प्ले करना है। ये आपका 15 मिनट का Order Block था, राइट। अब इसको हम जाते हैं 1 मिनट के टाइम फ्रेम में, देखते हैं कि यहाँ पे जो आपका ये जोन है 15 मिनट का, यहाँ पे कोई 1 मिनट में Order Block क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है, राइट। इस वाले जोन में अगर आप नोटिस करोगे तो जो last selling candle before the buy वो कहाँ पे है, आप यहाँ पे नोटिस करो तो सबसे पहले जो आपका Order Block है प्रॉपर वो यहाँ पे, जहाँ पे प्रॉपर आपका इम्बैलेंस क्रिएट हुआ है, सब कुछ है, राइट। तो यहाँ से आप एंट्री बना सकते हो। दूसरा ये है कि अगर ये वाली जो शेडो है, अगर ये प्रीवियस कैंडल का लो स्वीप कर देती तो ये शेडो भी आपका एज अ पीवाई का काम करती लोअर टाइम फ्रेम में, और यहाँ से भी आप इसको बाय कर सकते थे, ठीक है। तो ये जो आपका पहला रिफाइनमेंट जोन है वो यहाँ पे आप सिंपली इस जोन पे प्राइस टैप होने के बाद में डायरेक्टली यहाँ से बाय कर सकते हो, और यहाँ पे आपको किसी भी टाइप की चौक या बॉस या फिलिप टाइप की एंट्री आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्टली यहाँ पे बाय कर सकते हो। बट सेफर स्टॉप लॉस आप यहाँ डाल सकते हो और जो एक्चुअल में स्टॉप लॉस है वो यहाँ पे है। बट प्रॉब्लम ये है कि डायरेक्ट एंट्री यहाँ पे थोड़ा सा रिस्की रहता है। उसमें आप दो टाइप की चीज़ें ले सकते हो। पहला ये है कि अगर प्राइस यहाँ पे टैप होता है तो या तो आप यहाँ पे चौक बॉक्स के बेसिस में आप एंट्री यहाँ पे कर लो, लाइक चौक हुआ इंड्यूसमेंट लिया, आप यहाँ पे बाय कर लो। दूसरा ये है कि अगर आप थोड़ा सा और उसको रिफाइन करना चाहते हो तो प्राइस यहाँ पे टैप हो, कोई रिएक्शन दे, आप स्वीप करें तो आप वहाँ पे बाय कर सकते हो। सिंगल कैंडल मिटिगेशन के बेसिस पे भी आप बाय कर सकते हो यहाँ पे, राइट। और दूसरा ये कि आप डायरेक्ट भी यहाँ पे बाय कर सकते हो, बट स्टॉप लॉस इसके बिलो डालोगे तो ज़्यादा सेफर रहेगा, जो कि आपका वैलिड रहेगा, राइट। और टारगेट आपका जो है प्रीवियस मेजर हाई है, जो कि यहाँ पे करेक्ट। बट एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो आपका जो रिस्क रिवॉर्ड है वो यहाँ पे है और यही आपका होना चाहिए, करेक्ट। बट देखते हैं कि क्या होता है इसमें और हम इसमें किस टाइप से एंट्री और स्केल कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इसको प्ले कर लेते हैं, जो कि मार्केट ने यहाँ पे टैप किया और टैप होने के बाद में यहाँ से रिएक्शन मिला। ये पहला आपका एंट्री हो गया। दूसरा एंट्री ये होता है कि आपका ये जो रिएक्शन दिया है यहाँ से भी आप बाय कर सकते हो और स्टॉप इसके बिलो डाल दो और आपका टारगेट है वो यहाँ पे डाल दो, राइट। इसमें देखोगे कि आपका रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी कम है। बात रिस्क रिवॉर्ड की नहीं, बात प्रोसेस की है कि आपको किस तरीके से इंप्लीमेंट करना है लोअर टाइम फ्रेम में, राइट। क्योंकि आपको अभी कम मिल रहा है रिस्क रिवॉर्ड, अभी नेक्स्ट ट्रेड में आपको ज़्यादा मिलेगा, कभी आपको उससे भी ज़्यादा मिलेगा, राइट। तो ये प्रोसेस है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। ये दो आपकी ट्रेड्स हैं यहाँ पे। तीसरा आपकी कौन सी ट्रेड यहाँ पे पॉसिबल हो सकती है, आपको पहला पुल बैक देखना होगा, जो कि यहाँ पे ये आपका क्या होगा, ये चौक, इसको मार्केट ब्रेक कर देगी, आपका इंड्यूसमेंट ले आप यहाँ पे बाय कर सकते हो, राइट। ये आपकी नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे रहेगा। तो हम इसका भी वेट कर लेते हैं, देखते हैं क्या होता है। ओके, मार्केट ऊपर जा रहा है और उसके बाद में फाइनली मार्केट ने इस प्रीवियस हाई को ब्रेक कर दिया। ये क्या हो गया आपका, ये चौक हो गया। ये चौक क्यों है? क्योंकि मार्केट आपके डिमांड पे टैप हो चुका है और टिप्पा जब भी डिमांड या सप्लाई पे टैप होता है उसके बाद में पहला जो पुल बैक होता है, ब्रेक होता है मार्केट, उसको चौक कहती है। इसमें चाहे लिक्विडिटी स्वीप हो या कैंडल क्लोजर हो, कुछ भी हो लोअर टाइम फ्रेम में, तो वो आपका वैलिड ही होता है चौक, उसमें कैंडल क्लोजिंग ज़रूरी नहीं है। ये चौक हो गया। अब आपको देखना है कि इंड्यूसमेंट, इंड्यूसमेंट कहाँ पे है इसमें, राइट। इंड्यूसमेंट आपका ये वाला है, राइट। इसके नीचे मार्केट जाएगा, इसको स्वीप करेगा तभी बाय करेंगे। यहाँ पे कोई Order Block तो दिख नहीं रहा है, ये सिर्फ शैडो है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये इंड्यूसमेंट यहाँ पे ले और सिंगल कैंडल Order Block यहाँ पे क्रिएट करें, तब हम बाय कर सकते हैं। या फिर मार्केट नया स्ट्रक्चर यहाँ से क्रिएट करे लाइक this, inducement ले, फिर हम बाय करेंगे, राइट। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पॉसिबल कर सकते हो। तो अभी इसको थोड़ा सा प्ले करते हैं, देखते हैं कि क्या होता है। ओके, मार्केट अभी रेंज में है, तो यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई भी Order Block या कुछ भी नहीं करना है। ऐसा नहीं करना कि ये Order Block में यहाँ बाय करोगे या फिर यहाँ सेल करोगे, ये कुछ भी नहीं करना है। आप देखो ना कि मेन स्ट्रक्चर आपका हाई लो ये भी प्रोटेक्टेड है, मतलब ब्रेक नहीं हुए, तो यहाँ पे किसी भी टाइप का कुछ भी रिएक्शन नहीं करना है, आपको वेट करना है, हाई ब्रेक हो या फिर लो ब्रेक हो, राइट। उसके बाद में ही हम यहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि क्या होने वाला है मार्केट में। ओके, तो अभी देखते हैं, यहाँ पे अभी कुछ भी ब्रेक नहीं हुआ है, ना लो ना फिर हाई आपका, राइट। अभी आपका प्रीवियस जो हाई है वो मार्केट ने यहाँ से ब्रेक कर दिया है, राइट। तो अब आपका इंड्यूसमेंट कहाँ पे है, अब आपको ध्यान रखना है कि आपका अब इंड्यूसमेंट जो है वो कहाँ पे है और आप नेक्स्ट जो बाइंग है वो कहाँ पे कर सकते हो इसमें। तो अब आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो भी स्ट्रक्चर, जो भी Order Block, जो भी candle stick previous high low sweep करे या कैंडल को या स्ट्रक्चर को, वो जोन स्ट्रॉन्ग होता है for buy and sell, right. अभी यहाँ पे आपका जो इंड्यूसमेंट है वो कहाँ पे, ये वाला, ये आपका क्या है, पुल बैक है। अब ये पहला पुल बैक है, ये आपका क्या हो गया, इंड्यूसमेंट। अब इसके बाद ही आप बाय करोगे। अब इंड्यूसमेंट के बाद में आपको देखना होगा कि यहाँ से यहाँ तक कितने सारे अनमिटिगेटेड Order Block है या नहीं है, राइट। अगर आप नोटिस करोगे, ये जो आपकी लास्ट शैडो थी जिसने प्रीवियस कैंडल का लिक्विडिटी लिया वो ऑलरेडी ग्रैब हो चुकी है, मतलब मिटिगेट हो चुकी है। नेक्स्ट Order Block था यहाँ पे, वो भी मिटिगेट हो गया, ये भी मिटिगेट हो गया, यहाँ से ये भी मिटिगेट हो गया, ये भी मिटिगेट हो गया और ये भी मिटिगेट हो गया और ये, तो यानी कि हर Order Block यहाँ पे मिटिगेट हो चुका है। यहाँ पे कोई ऐसी प्रोबेबिलिटी नहीं है जहाँ से आप इसमें बाय कर सको। तो नेक्स्ट आपके पास में क्या चांसेस रहेगा कि आप कहाँ पे इसमें एक्सपेक्ट करोगे कि मार्केट वहाँ पे टैप करे और हम वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो ये जो शैडो है इसको यूज़ करने का एक रूल होता है, वो जब किया जाता है जब आपके पास में कोई भी Order Block नहीं है। और दूसरा ये है, ये जो शैडो है वो प्रीवियस जो आपका लो है, राइट, ये वाला, इस लो से इसको कनेक्ट किया जाता है इस टाइप से और इसको इस तरीके से एक्सटेंड किया जाएगा और यहाँ से ये वाला जो लो है आपका ये वाला, राइट, इसको रिफाइन किया जाएगा इस टाइप से। यानी कि ये जोन है वो आपके लिए एज अ डिमांड या फिर पीओआई के लिए काम करेगा, जहाँ से आप इसमें बाय कर सकते हो। लेकिन ये तभी एप्लीकेबल होता है जब आपके पास में कोई भी अनमिटिगेटेड Order Block नहीं होता है तब। और ये इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे किसी लोअर टाइम फ्रेम में, लाइक ये वन मिनट में, यहाँ पे सेकंड्स टाइम फ्रेम में आप देखोगे यहाँ पे कोई ना कोई Order Block यहाँ पे देखने को मिलेगा, इसलिए यहाँ पे ये यूज़ किया जाता है, राइट। बट ये यूज़ तभी किया जाता है जब आपके पास में कोई भी Order Block उस लेग में नहीं होता है, करेक्ट। ये चीज़ आपको नोटिस रखनी है, ठीक है। और दूसरा ये है कि ये आपके पास में पहली प्रायोरिटी है। दूसरा ये है कि अगर मार्केट ये जो इंड्यूसमेंट है इसको स्वीप कर देती है तब भी आप इसको बाय कर सकते हो, बट वो क्या है, सिंगल कैंडल मिटिगेशन के बेसिस पे। यहाँ पे स्वीप नहीं किया, कैंडल डायरेक्टली क्लोजिंग हुई है, नीचे की तरफ मूव ऑन की हुई है, यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई रिएक्शन नहीं मिला है। अगर यहाँ से रिएक्शन मिलता है तब भी आप बाय कर सकते हो। दूसरा ये है कि ये जो पुल बैक है, इसको ब्रेक करके अब मार्केट ऊपर जाने लगे। अब यहाँ से आप इसको बाय कर सकते हो ऊपर की तरफ। ये पहला पीवाई है। दूसरा ये है, राइट। आप इसमें क्या कर सकते हो, प्राइस टैप हो, यहाँ पे रिएक्शन दे तब आप बाय कर सकते हो। अगर आप श्योर नहीं हो कि यहाँ पे बाय करना है तो आप सिंपली आप यहाँ पे प्राइस को मिटिगेट होने का वेट करो और उसके बाद में यहाँ पे रिएक्शन देने के बाद यहाँ से आप इसमें बाय कर सकते हो। ओके, तो अभी देखते हैं क्या होता है इसमें। अभी मार्केट फाइनली इसको टैप कर दिया और टैप करने के बाद में यहाँ से ऊपर गया। अब स्टॉप लॉस आप थ्री पिप टू पिप जो भी रखना है उसके हिसाब से आप सेट कर सकते हो और टारगेट आपका जो है प्रीवियस जो हाई है उसको आप एज अ टारगेट यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये जो शेडो है, राइट, बट ये शेडो जब यूज़ की जाती है जब यहाँ पे कुछ भी लाइक अनमिटिगेटेड Order Block नहीं होता है। बट मेनली आपको जो फोकस करना है वो यही है कि प्रीवियस जो आप 15 का Order Block है उसको रिफाइन करो वन मिनट में और फिर वहाँ पे आप उसमें बाय करो। वो एक सिंपल और सही तरीका होता है फॉर बाइंग के लिए। दूसरा ये चौक हो, इंड्यूसमेंट हो, तब आप बाय कर सकते हो। तो ये दो तीन तरीके होते हैं जब प्राइस आपके हायर टाइम फ्रेम के पीवाई पे टैप करता है और फिर आप वहां से किस तरीके से रिफाइनमेंट कर सकते हो और फिर वहां से आप एंट्री बना सकते हो। तो I hope आपको काफ़ी कुछ समझने को मिला होगा, सीखने को मिला होगा। अगर आपको कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं इसमें तो आप इस वीडियो को मल्टीपल टाइम देख सकते हो। बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है कि आपको Order Block कैसे मार्किंग करनी है, स्ट्रक्चर कैसे मार्किंग करनी है और आपको किस तरीके से आप इसमें एंट्री बना सकते हो। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्वाइन करें हमारे Free Telegram Channel को, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और मैं मिलता हूं जल्दी आपको एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and happy trading.